हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग लॉज आप मोशन की यूनिट में पढ़ने वाले हैं कॉन्टाक्ट फॉर्स और कॉन्टाक्ट फॉर्स का जो सबसे इंपॉर्टन कॉंपोनेंट है फ्रिक्शन 11 के बच्चों को या फिर नीट के एजए मेंस के एजए एडवांस के कोई भी बच्चे हो उन सभी को फ्रिक्शन में बहुत प्रब्ल्म होती है खासतोर पर डालें निकालना और प्रॉल्लम सॉल्विंग में तो पहले आज हम फ्रिक्शन को एड्रेस करेंगे मतलब क्या होता कहां से आता है friction मतलब कौन लगाता है friction और किधर लगाता है friction यह जानेंगे फिर हम friction के questions को handle करेंगे friction के questions को हमने handle करने के लिए तीन पार्ट में डिवाइड किया है एक horizontal plane पे friction या फिर बूल जाए flat surface पे friction फिर किसी एक block पे friction की बात कि कि हमने फिर हम बात करेंगे multiple blocks में friction के बारे में फिर हम बात करेंगे inclined plane पे friction कैसे लगता है clear तो बिना time waste किये पहले हम address करते हैं contact force क्या होता है नाम से ही पता जलता है contact means संपर्क संपर्क के वज़े से लगने वाला force दो surface जब एक दूसरे के एक force लगता है उस force का नाम है contact force लेकिन किस condition में लगता है वो देखना बहुत important है तो start करते हैं हम लोग contact force तो हमने आपको जैसे पताया नाम से ही पता चलता है कि contact के वज़े से लगने वाला force ठीक है तो जैसे एक simple सा example ये हमारे पास एक horizontal surface है इस horizontal surface पे एक block को हमने रखा है इस block को रख दिया यहाँ पे मास के block को यहाँ रख दिया तो आप से पूछा गया है कि इन में contact force क्या है और कैसे लग रहा है तो देखो क्या है कि जब इसको तुम यहाँ पर रखोगे तो यहाँ पर force कौन कौन से लगेंगे मतलब इसका हम बोलते हैं mg वो लगेगा अब यहाँ से अब शुरू होता है contact force का गेम देखो जैसे ही अर्थ इसको अपनी तरफ खीचेगा यहाँ पे ऐसे नीचे की तरफ खीचेगा तो यहाँ पे एक पुशिंग फोर्स लगेगा किस पे इस होरिजेंटल सर्फिस पे क्यों क्योंकि यह वेट पुल कर रहा था इस ब्लॉक को तो ब्लॉक जो है इस होरिजेंटल सर्फिस को पुश मारेगा जैसे ही पुश मारेगा तो होगा क्या यह ब्लॉक का यह वाला सर्फिस है और यह होर नहीं चाहेंगे, रेस्टेंस चो करेंगे, तो क्या होगा, यहाँ एक फोर्स इसके मॉलकूल्स इस पर लगाएंगे, और इसके मॉलकूल्स इस पर लगाएंगे, वही फोर्स होता है नॉर्मल रियक्शन, यह फोर्स है नॉर्मल रियक्शन, यह फोर्स आया क्यों, यह फोर् तो मैगनेटिक फोर्स होता है और नॉर्मल रियक्शन की जो वैल्यू होगी हमेशा जितना यह पुशिंग फोर्स लगेगा उसी के बराबर लगेगा मैंने वेट तो नहीं बोला, मैंने क्या बोला, जितना pushing force लगए उसी के बगाबर होगा, क्यों weight क्यों नहीं बोला आपने, यहां तो लग रहा है वेट के बगाबर, हाँ यहां लग रहा है, लेकिन हमेशा नहीं लगेगा, तो यहां पे normal जो लग रहा है, क्यों वही एक force है, और वही एक contact force है, तो यहां पे अगर देखा जाए, तो यह block इस surface पे equilibrium में रखा है, इसलिए normal minus weight, that is contact, that is gravitational force, so n is equal to क्या जाएगा, mg, तो यहां पे यह contact force की value है, that means यह normal interaction की value है, वो gravitational force weight के बराबर है, ठीक है, तो यहां पे यह जो electromagnetic force है, इस electromagnetic force का magnitude, इस gravitational force के magnitude के बराबर है, अब आप सोच को यह क्या बवाल बताए जा रहे हैं आप, हाँ, normal reaction is an electromagnetic force, क्यों, क्योंकि यह दो molecules के interaction के बीच में लगने वाला force है, तो यह electromagnetic force है, और यह weight, weight gravitational pull है, तो बराबर कैसे हो गया, amount में बराबर है, magnitude में बराबर है, nature wise wind में बरा रहा हैं, नीचे के तरफ वेट, उतना यह इधर के तरफ पुश कर रहा है, acceleration नहीं तो दूनों का magnitude बराबर है, ठिक है, यह action reaction pair नहीं है, action reaction pair दे एहे, action reaction pair, क्या है, normal का लेख, इस surface ने इस पर लगाया दागा, ओर इस surface ने, इस पर लगाया इधर, यह action reaction pair है, ठीक है, तो य यह वेट क्या है यह कहीं अर्थ पे है ना अर्थ तो यह अर्थ को भी तो खीच रहा होगा यह F यह F M G तो अर्थ पे जो यह फोर्स लगाएगा ना यह ब्लॉग वो होगा उसका एक्षिंग एक्षिंग पेर क्लिर हो रहा है ना तो ठीक है हम अभी अब में टाप्टिक से डेविए नहीं करते हैं में मतलब क्या था नार्मल क्या होता है यह जो मॉलिकूल के इंटरेक्शन के वज़े से लगा इसका मैंनिटूड इसका मैंनिटूड नेट पुशिंग फोर्स के बराबर होता है तो आप अगर पुशिंग नहीं होगी तो नर्मल नहीं होगा पका देखो आप फिल करके देखो अगर मैं इस बोड़ पर हाथ लगा हूँ ऐसे तो क्या मैं इस बोर्ड को पुश कर रहा हूं क्या तुम पक्का जान सकते हो कि बोड़ भी तुम पर फोर्स नहीं लगा रहा लेकिन अगर मैं इसको दबाना शुरू कर दू? हाँ, आप वाल से फोर्स लगने लगया, इस बोल से फोर्स लगने लगया, इसकंद इससे पहले नहीं लग रहा था, क्यों? क्योंकि हम इस पर पुशिंग नहीं लगा रहे थे, क्लिर है? चाहा, तो जितना हम पुश करेंगे, उतना लगेगा बिल्कुल करेक्ट है जितना आप पुछ फोर्स लगाओ उतना ही नॉर्मल लगेगा ठीक तो मतलब मतलब आपको फिर से में एक ग्जामपल लेके बताते हैं अगर मैं बोलू कि यह ब्लॉक यह यहां है ऐसे रखा हुआ था इस होर्जेंटल सर्फिस पे और मैं यह कॉस्टीट इस गरना सभी वाता है न यह है पॉटनिस बने गाई बेस बने का तो बेस्भाइ एपर दिस एस पास थी तो यह पर पंडिकुलर बन जाता तो यह का जाता एफ साइंट थीट थीक तो अगर मैं इसका अब इसका एबीड देखू अबीड देखूंगा मैं इसक अब गजाएगा एफ साइंट थीटा मैं अभी खाली नॉर्मल में इंट्रस तो और यहां पे लगेगा एक इंडरेक्शन फोर्ट डैट इस नॉर्मल तो नॉर्मल क्या हो जाएगा नेट पुशिंग फोर्स के बावर बताया थना देखो यह इस डारेक्शन में एकलूब् वर्टिकल डिरेक्शन में तो इस पर लगने वाला नेट फोर्टिकल डारेक्शन में क्या होगा? 0 होगा तो क्या लिखा जाएगा? N प्लस F sin theta minus mg is equal to 0 है नहीं? So N is equal to आजाएगा weight minus F sin theta. So अब देखो यहाँ normal कम हो जाएगा. जब आप किसी को pull करते हो और वैसे जैसे मैं खड़ाओ कोई मुझे उपर लोग तरफ पुल करें तो मैं अर्थ को कम force से push करूंगा तो मेरे पास normal भी कम आएगा. बहुत सारे बच्चे जानते देते हैं बार नेट pushing force के बराबर होगा. देट से टुक छूजना ही नहीं है. तो नॉर्मल देखो यहाँ वेट से कम हो गया. अगर कभी ऐसा case आया जब F sin theta dominate कर जाएगा तो यह नॉर्मल खतम हो जाएगा. क्यों? तब इसको आप lift करा लेंगे. क्लिर हो रहा ही नहीं हो रहा है? तो यहा नॉर्मल कितना होगा. सीधा सा है. यहाँ मैंने एक pushing force F लगाया. एक चोटा सा block था. बहुत चोटा सा block था. और मैंने यहाँ पर F pushing force लगाया. अब पुछा नॉर्मल कितना होगा. तो देखो यह से push कर रहे थे ना F. तो मैं डारेक्ट अब बता सकता हूं कि देखो यहाँ नॉर्मल force के बराबर हो गया. इन सबी cases में आप देख सकते हो नॉर्मल क्या आएगा. नॉर्मल इस तरह से calculate कर सकते हैं. फिर से हम अपने topic पर आते हैं क्या contact force क्या होता है. तो contact force हमने क्या बताया कि यहाँ पर यह block इस surface पर रखा था ऐसे. तो यहाँ पर हमने M-mass के block के ल ले गए और नॉर्मल के बारे में बहुत सारा discussion करने लगे. कोई बात नहीं है. फिर से वापस आते हैं. यहाँ पर contact force नॉर्मल के बराबर है. अगर यह block यह बला ब्लॉक इस surface पर चलने लग जाए और यह surface है rough तो क्या होगा? देखो जब दो surfaces के बीच में जब दो contact surfaces के बीच में और correct करने तो जब दो contact surfaces के बीच में relative motion हो या फिर relative motion की tendency हो तो उनके बीच में friction आ जाता है. फिर से repeat करूं क्या बोला मैंने? मैंने बोला जब दो contact surfaces के बीच में आप करें वो body नहीं बोल रहा हो देखो बेटा अब हो गए तुम बड़े क्या हो बड़े बड़े पिद्दी भर के नहीं हो एट नाइन टेंद में नहीं हो कि body बोलेंगे body इच देखना छोड़ो अब आप मतलब वाली जखे देखो क्या contact surface देखो अगर मैं बोलता कि जब दो bodies की बीच में relative motion या relative motion की tendency हो वह statement अगर मैं बोलता फिर आप question करने जाते तो आप 100% कहीं नहीं गलत कर देते इसी लिए मैंने correct बात बोली बिल्कुल to the point बात बोली क्या जब दो surfaces बिल्कुल नहीं जब दो contact surfaces या बोलो क्या बोलोगे जब दो contact surfaces के बीच मे Pentake के ौणे क्ते कर बोलने क्यों contact में होने चाहिए ऐसीर जब दो स्रफिस के बीच में relative motion क्या होता है जैसे यह मैंने हाथ रखा है क्या है ये अभी क्या है कोई relative motion नहीं हो रहा न, नहीं हो रहा न, ठीक है, अभी क्या है, अब relative motion हो रहा है, अब क्या है, अगर मैं इसको force लगाऊं लेकिन चला ना पाऊं ऐसे से करके, तो यह क्या कहलाएगा, यह tendency कहलाएगा, ठीक है, तो जब दो contact surfaces के बीच में relative motion, या फिर relative motion के tendency होती है, तो उनक contact force ये भी है, क्यों, contact के वज़े से आया है, तो तब उनके बीच में लगता है, contact force का एक component, उसको क्या बोलते है, friction, तो जब दो contact surfaces के बीच में relative motion या फिर relative motion के tendency होती है, तो उनके contact surfaces के along, एक force लगता है, उस force का नाम क्या है, friction force, और यह friction force, इस contact force का एक component है, किस contact force का, जिसका नॉर्मल भी एक हिस्सा है अगर माल लो यहां पे हम बोले कि यह ब्लॉग आगे जा रहा था तो इस पर इस पर फिक्शन तरह लगा टेंशन मत देना भी डारेक्शन निकालना को सिखाऊंगा तो यहां पर फ्रिक्शन लगेगा यह फ्रिक्शन भी कॉंटाट के वज़े से ही यह वी आया है बतायों अभी क्यों के आया है यह स्यंक्षाट स्फियाują को सबस्क्राव है यह दोनों का क्वेभी स्यक्राइव सब्सक्राइब contact force क्या बोलते हैं contact force इन दूनों का रिजलेटिंग के आजाएगा contact force यह contact force और यह नॉर्मल से जितना एंगल बनाएगा थीटा इसको बोलें एंगल of friction ठीक है तो अगर हमसे कोई पुछे contact force का magnitude तो बोलेंगे नॉर्मल स्क्वार प्लस प्रिक्शिन का स्क्वेर अब अब बोलो क्या हमेशा ऐसे लिदो किया हमीचा है सब्सक्राइब नॉर्मल का बतलब है नॉर्मल टुदा सर्फेस न आलल का आए अलवेज पर्पिनिकूलर्ड दजर्स अर्फेस तर्फेस चांसर फेस पान शर्फेस ओंटंग शर्फेस अर्फेस विधन इस अल्वेश हॉ आई कॉंटाक्ट सर्फिस ठीक यह दोनों एक दूस्टे के मैसा पर्पेंडिकुलर ही आने वाले हैं तो इन दूनों कहां क्या गरेंगे स्क्वाइर करके एड गर देंगे तो क्या हो जाएगा कॉंटार्ट फॉर्स जाएगा और यह एंगिल यह नॉर्मल से बना हुआ एंगिल है तो अगर मुझसे कोई बोले टैन थीटा तो टैन थीटा के जो वैली लिखी जाएगी वो टैन थीटा लिखी जाएगी एफ दिवाइड बाई एंगल आफ कॉंटाक्ट के लिखा जाएगा फ्रिक्शन और नॉर्मल की बीच में लगने वाला एंगिल तुम क्या लिखेंग श二 को टाच करा रा हूं लेकिन दूसरे पुस्ष नहीं कर रहे हो नहीं लगेगा और दुस्रे बीच में डूसरी को पुछ करेंगे तब हो गा और कफगा जब दूसरी पुछ करेंगे तो और किन दोनों केसे में खाली होगा जब दो सर्फम च। और पुछ करें तब होगा या फिर दोनों पुछ करें दो साथ में एं замеч limp 001 पी तब होगा क्लीयर तो अगर खाली रखे होते था कद था खाली रखे होते तो नॉर्मल काइब फोर्स कीलिस कॉन्टेक्ट फोर्स और अगर रखे के साथ इधर अगर अगर के नियुकुर कर रहे थे मूं करने कोशिक भीु मार रहे थे इस सब इसकोरणे कशिक में तब इसका reason क्या है? अब एक block यहां रखा था इस surface पर इस surface पर देखने में तो लग रहा है कि यह surface पर रखा है लग रहा है कि इसका सबका सब molecule contact में है लेकिन अगर ध्याण से देखें जैसे अपने तुम हात को अगर ध्याण से देखो यहाँ ट्यांस से बहुत दियांस देखो, यहाँ पर अगर ऐसे पहाड नदियां बेह रहीए इसे बीच में और इसमें दूसरे हाथ को रखो और इसे घिसो तो लगा रहा है रहा है और वैसे ही हम आपको दिखाने जा रहे हैं, अगर मैं इस फोटो को जूम करों तो फोटो क कैसे नगर आएगी ब्लॉक के लिए बात करूं तो ब्लॉक का ये जो सर्फिस ये ऐसा इस इसा इसा ज़राएगा ये ब्लॉक वाला सर्फिस है ठीक है और होरीजेंटल सर्फिस ऑला कैसे नगर आगा कुछ ऐसा नगर आएगा तो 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 हुआ ये तुम देखो कि ये जुट सरफेशे के मॉलिकूल से माइक्रोस को पिए लेवल में अगर देखो ते दूसरे के इंटरेक्शन के वजय से लगा है फ्रिक्शन ठीक है तो friction क्यों लगा क्योंकि इन molecules के interaction के वज़े जो microscopic level molecules interact कर रहे हैं दूसरे के जाथ उसके वज़े से लग रहा है friction प्लस दूसरा region क्या है यह surface rough है यह mountains है यह हैं यहां पर देखो इस surface का mountain और इस surface के mountain यह माउंटेंस एक दूसरे से lock कर गये हैं जैसे breaker में आपकी गारी फस जाती है तो उसको चलाओ तो दिक्कत होती है निकालने के लिए exactly वैसे तो यहां mountains में फसे हुए हैं इस वज़े से लग रहा है friction तो friction किस वज़े से लगता है जब दो surfaces एक दूसरे contact में आते हैं जब दोनों surface एक दूसरे contact में आते हैं तो उनके molecules microscopic level में देखो एक दूसरे से contact में आते हैं तो इन molecules के बीच में लगने वाला interaction force मतलब electromagnetic force के वज़े से होता है friction force दूसरा दूसरा यह माउंटेन से surface की रफने स्कूलिस यह दूसरे में इंट्रलाक कर जाते हैं उसके वज़े से लगता है friction क्लियर चलो यह तो बता चलगा अभी आप सोच रहे हो जितने ज्यादा number of interactions होंगे उतना ज्यादा friction होगा बिल्कुल सही बात है तो इसका मतलब जितना बढ़ा एरिया होगा उतना ज्यादा friction होगा मतलब मतलब मैं अपने हाथ को इस surface को हिट कर इस surface को इस पर रव करूं तो friction ज्यादा होगा इस इस surface को रव करूं तब क्योंकि यहाँ पर एरिया कम है इस surface ज्यादा friction होना चाहिए पहली नजर में देखने से तो ऐसा ही लग रहा है लेकिन अगर इसको ध्यान से सोचो क्या अगर मैं आपको बोलू नंबर ओफ माइक्रोस्कोपिक इंटरेक्शन तो आप बोलोगे प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा मैक्रोस्कोपिक एरिया ओफ कॉंटक्ट मैंने ऐसे शॉर्ट में लिख दिया एरिया ओफ कॉंटक्ट तो नंबर ओफ माइक्रोस्कोपिक इंटरेक्शन जो होंगे वो किसके प्रोपोर्शनल होंगे वो प्रोपोर्शनल होंगे किसके माइक्रोस्कोपिक एरिया ओफ है ऐसा इसलिए कि अगर मैं अपने हाथ को रहा हूं तो देख हो रहा है यहां पर इंडरेक्शन कम रहे हैं कैसे तो तो थो थो घड़क दिख रहा होगा अगया सब्सक्राइब खत्म हो जाये जादा ज़्यादा जादा ज़्यादा लॉल्फ मॉलेक्टिस कांटक्ट में आएंगे सोच कि देखो अगर आप इसको ऐसे हलके स्टेस्ट कर तो कम अलिकूल कंटेक्ट मेरे से हाथ को सब्सक्राइब देखो दबाद तो बिल्कुल जादा मॉलिकुल कर तश मेरेना तो यह का जाएगा नमबर ऑफ माइक्रोस्कोपिक इंटरेक्शन का जाएगा प्रेश सब्सक्राइब पूरा एरिया जितना कंटेक्ट में आपको दिख रहा है वो इस पर होगा तो नॉर्मल फोर्जी कियो उसक्या तो अगर आप कांटाइक बढ़ाते हो तो पुशीं फूर्स जो होगा उसी पे तो रिस्पांसिवल होता है प्रेशन आप एलांग फोर्जों होता है एरिया के वो थोड़ी ना आपको कोई प्रेशर दिता है प्रेशर तो मैं सब पुशिंग फोर्ज देता है इसी लिए नार्मल फोर्ज लिखा तो इन शॉर्ट अगर मैं बोलू की नंबर ओफ स्कोपिक इंटरेक्शन पर टेक्सर नह यह सुंहें तो इन दोनुं बातों साथ लिखोगे जिए यह एक दूझा के इनवर्स है इसकांता क्या क्या सीधा यह सीधा इसी दागिया नार्मल फोर्ज के मतलब मतलब यह कि अगर आप इतना बड़ा एरिया रखते हैं और आप इतना बड़ा एरिया रखते हैं लेकिन पुशिंग फॉर्स सेम है तो कोई फरक नहीं पड़ने वाला किसमें कि क्यों को वो तो पुशिंग फॉर्स के रिस्पॉंसिफ़ल का यह दोन बड़ा करें तो प्रेशे इंठ नग्यार कंगे बिलतर इस säger प्रिक्शन में यहां पर फोर्स भी तो बढ़ गया और जिसी यहां पर इंट्रेक्शन चांसे बढ़ जाएंगे लेकिन उसी हिसाब से प्रेशर घट गया तो अवरल कुछ नहीं होता अवरल वो पुशिंग फोर्स पे ही डिपेंड करता है कौन फ्रिक्शन वो अबरल किस प देहां तो क्योंकि इन दोनों केसे मेंfert तो बराबर हमां पुशिंग फोर्स बराबर ही होगा तो बोलो एर्याक कम हो गयाँ ठीक एर्या कमbeo इंट एससी प्रोपोर्चन में तो त्रस्ट वी बढ़ गया प्रेशर सहा जोह अ जोह होता हमईगे के फरdoor लेश यहां चुनेय प्रिक्षिन फोर्ट भी इसी के प्रोपोर्शनल आएगा तो अब आपका डाउट मेरे ख्याल से क्लिए हो गया होगा क्या की फ्रिक्षिन फोर्ट नॉर्म वेसे इसी इंटरेक्शन के वज़े से आया लेकिन वो एरिया से इंडिपेंडेंट है क्यों हाँ आप किसी और जु तो पॉलिश करने से तो फ्रिक्षिन घरता है हां घरता है क्योंकि यह माउंटेंज टूटते हैं तो घरता है लेकिन एक लिमिट के बाद बहुत क्लीन कर दोगे तो इनके बहुत सारे मॉलिक्षिस के कॉंटैक्ट में आ जाएंगा मतलब अब नमबर ऑफ मॉलिक्यूलर इ ाइसे विश्रे टुच कराके दबा दिया जाता है तो जुड़ जाती है क्यों ? इस से पहले हमने देखा कि friction क्या होता है, friction क्यों लगता है, अब हम उसका magnitude calculation करने जा रहे हैं, कैसे उसका magnitude का calculation होगा, तो देखो, यहाँ पर हम इसके लिए लेते हैं, एक block रखा है, इस rough surface पर, यह rough surface है, तो जब आप force लगाना शुरू करते हैं, क्या तो जब आप force लगाते हैं, फिर थोड़ा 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 लगाते हैं, तो अब आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा, कौन था जो इसको रोग रहा था, तो जड़ा आओ FBD बना के देखते हैं इसका, जब आप इस पे एक फोर्स लगा रहे हैं F, तो ये चला नहीं, इसका मतलग इस पे कोई जरूर पीछे की तरफ फोर्स लगा, तो हमारे मन मे देखते हैं, अभी FBD, FBD फोर्स लगा होगा, तो ये FBD की वैल्यू क्या होगी, ये FBD की वैल्यू होगी F के बराबर, कब तक, जब तक ये चल नहीं जाता, तब तक, उसके बाद कुछ और देखा जाएगा, तो जब नहीं चल रहा होगा, जितना फोर्स इसने लगा, उतनी फडश लग गया, जितना लगा, उतनी फड़च लग गया, ठीक, अब इसके बाद क्योंचना उसके बाद चला क्यों, तो चलने लग गया, तो हमारे सवाल का जवाब यथा, कि ये डिक रोक पायाँ, मतीनी पाया होगा wellbeing इस सफिस के इस सर्पेक्ट में ये फोर्ड相 maximum आउकात है उससे ज्यादा को रोक नहीं पाता है ठीक ठीक है तो जो एफ-डाइस जिसको हम बोल रहे थे कोई आया होगा वो कौन आया इन दोनों सर्फिस की बीच में इंटरेक्शन आया इसका मतलब मैं अब इस एफ-डाइस का नाम क्या रख दूंगा और इस फ्रिक्शन फर्स की खाड़ा है जब करें कीतना ज्यादा आपका बोल सकते इसका मतलब यह जो है यह डिपेंड करेगा नॉर्मल फोर्स पर तो यहां पर हम इस प्रोपोर्शनलिटी को हटाके लिखते हैं यह मुव एस एन होगा मियूस के N क्या है मियूस क्या है coefficient of static friction मतलब यह हो गया यह इतनी अउकात है इसकी कि इतना यह maximum लगा सकता है कौन यह surface इस surface पे चलो ठीक है मतलब क्या हुआ मतलब यह हुआ जब यह फोर्स की वैल्यू जब तक इस वैल्यू से कम रहेगी तब तक इन दोनों सर्फिस के बीच में कोई रिलेटिव मोशन नहीं होगा अगर पहले से रेस्ट पे था तो तो उस केस में क्या हो जाएगा नो रिलेटिव मोशन होगा किसके बीच में विडवी नेसे सर्फिस तब तक जब तक f max बढ़ा रहेका f से तब तक तो तब तक friction के तना लगेगा मतलब तक तब तक यह फोर्स कितना लगेगा तो तब तक तब तक तब तक इन दो फिक सिन ने यह जाए लगए का Net Applied तो इसका मतलब यह हुआ कि जब आप फोर्स लगाते हैं तो कोई जरूरी नहीं चली जाए अब आप ध्यान रखो problem solving में इस बात का बिल्कुल सटीक ध्यान रखना चलेगा कब जब यह applied force के बड़ा हो जाए तब तब जब बड़ा जोन चलेगा जब छोटा रहे गा तो नहीं चलेगा जो चूरब तो नहीं चलेगा तो नहीं चलेगा तो क्यवें केस में फ्रिक्शन पॉर्स applied force के बढ़ाबर हो ओगा अब इसको मैं एक example से आपको समझाता हूं। जैसे यहां पर 10 kg का एक ब्लॉक रखा था यहां पर μुएस की वैलू दे रखी है वो 0.8 दे रखी है तो अगर मैं आप से पूछूं कि यहां पर F is equal to अगर मैं 30 N लगाता हूं तो friction force कितना होगा तो बहुत सारे लोग बोल देते हैं बहुत सारे बच्चों का जो 10 के बच्चे हैं 11 पर आते हैं वो बोलते हैं friction force, friction force तो होता है μुसन तो μुसन हो गया तो μुस की वैलू होगी 0.8, normal की वैलू हो गई कितनी normal हो जाएगा 100 क्यों 10 का है तो 10 का वेट कितना हो जाएगा 100 यह जाएगा 80 N तो बहुत सारे बच्चे इसका एंसर 80 N फटा फट दे देते हैं जो पहली बार इसको एप्रोश करते हैं वो गलत है ना तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यह 80 N नहीं होगा तो कितना होगा कुछ होगा लेकिन 80 नहीं होगा कुछ कितना होगा चेक करो ना पहले बिना चेक कि आप सवाल का जवाब नहीं देंगे तो यह एक्शली F Max है क्या यह F Max है मतलब F Max से क्या बड़ा फोर्स है या कन फोर्स है तो देखो यहाँ पर यह जो फोर्स है 30 N F Max से छोटा है क्योंकि F Max हमारा आ रहा है 80 N 50 N से छोटा है जब छोटा है तो नहीं चलेगा जब नहीं चलेगा तो F Max कितना लगेगा 30 N इसका मतलब यहां पर फोर्स लगेगा 30 N Unle तो 30 N तो 30 N का फोर्स के वल यहां पर लगेगा न से ज्यादा न से अभी कम किए तीस N नूटन लगेगा सपी अभी हमने देखा जब सर्फिस के बीच में रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा था तो लग रहा था सुट्स टो क्या जब दू mix में रिलेटिव मोशन सवी कुछ और फ्रिक्षности लेगा क्या और शेक करते हैं जब दो सर्फिस के बीच में डिलेटिव मोशन हो जाएगा कब हो जाएगा जब एक फ्रिक्षिंट लगता है कानिक क्या लगता है कानिक क्लिट किने टिक क्या होता है जब यह ब्लॉक किस ब्लॉक इस ब्लॉक इस सर्फिस पर रखा था इन सर्फिस की बीच में होगी रिलेक्टिव मोशन तो देखा जाए तो यह माउंटे जैसे मेरे हाथ यह ऐसे से जाने लग गए ट्रवल करने लग गए अब इस वेल्यों लिए सेद्यनिकेन की पक्राँमस से जनली बड़ी होती है लेकिन बड़ी आप्षो घबार महाँ u क्या यह स्टा है तर्म से डिफरेंट होता है बलकुल होता है मैज की वैल्यून की बड़ी मिव क्यों पता किसी को नहीं हैं कि सीद्धा बतलब कुछ ऐसा समझाई ही गया कि जब यह सर्फेस कोसूपर रखा 울 variation pinky फ्क्रावे तब बनेें शक्राव में था उसको ऑपर स्वाऄब किया तो वह बाउन डिवस szp अभी ही गर देवा और यह त्रफिस्न भीट से लगे माुंटेंस ने कोब गिसने यात। as a bit ecos यह तो यह życie कम क्लोंगे जबाद कॉले में हो गया थनिखिए लाट कहने की स्टेटिक और फीकषिंट इसे मुट की वेलिए sound तक के लिए for small velocity constant हो थी मतलब जादा विलॉसटी पैस की वैले बदलेगी लेकिन नप epilepsy से मुचन हो करने को दो बलो कौंस्ट piece हो के पूचह बदलेगी लोग एकम होस्टी से क्वेशिण हों ग peanut हम्यू के constant लेखेंगे किम्यू के क्या है को फिशनो श्राडिक कानेटिक फरिक्षिन है और इस्टाटिक जो कानेटिक है वो क्या है वो सर्फिस के नेचल पी बेंड करता है डिपेंड साथ नेचर ओफ सर्फेस ए मतब इसका कोई लेना देना नहीं है कि सर्फिस का शेप कैसा है सर्फिस का साइज कितना बड़ा उससे कोई लेना देना नहीं है ठीक, area से independent होता है, independent of area होता है, area से कोई लेना देना नहीं है, मत्तब ये surface के nature पे depend करता है, surface के shape size से depend नहीं करता है, ठीक है, और ये small velocity range के लिए constant होता है, बड़ी velocity के लिए बदलता है, mu k की value mus से थोड़ी कम होती है, क्यों, due to inertia, जब कोई rest move करना चुरू करता है, तो एक ज् मॉटेंस पहले इंसन लॉक रहतें चलते तो बैंटेंस ब्रेक करतें थोड़ा सर्फिस मूद होता इसकी लिए के रोग्या सो जब धुत सो जब दो सर्फ़िस के पीच सिर्लेटिव मोशन हो जाएगा रेड़ उस जिन गब होगा दियव ऐसा होगा उप जब आई साहुगा तब वह गद ब्स का छोगा साथ बता है मुके टाइम सफ एन अब आप सोच रहोगे एक बार क्या यह मुके टाइम सफ वेट भी बोल सकते हैं नहीं मुके टाइम सफ एन बोलोगे एन की वेल्यू कभी वेट आएगी तो रख देना अधरवाइस ज्यादा काबिल मत बनना गलत हो जाएगा नॉर्मल फोर्स के बराबर होता है पुशिंग फोर्स के बराबर होता है हां अगर आप ऐसा बोलना चाहो कांटिक वेल्यू क्या होती मुके टाइम सफ पुशिंग फोर्स एग्रीड ठीक है मुके टाइम सफ वेट चुप रहो ठीक अब अगर मैं इसको थोड़ा ग्राफिकली समझू जितना अब पढ़के आएं उसको तो क्या होगा यह फोर्स था यह फुर्स था अगर मैं इसको ग्राफिकली समझू तो देखो जब तक डimento कतल अचतंट तब तक मतलब कर जब फोर्स की वैल्यू F Max से कम था तब तक तब तक फ्रिक्षन फोर्स की जो वैल्यू थी इस वाले सिच्वेशन में तो आपने बताया था F के बराबर है तो देखो F के साथ बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा तो इसलिए बढ़ गया ती क्या हो जाएगा पैतार सा ऐसा दिया होगा, ऐसा, एक्शली होता तो बड़ा अजीब साइस दिक है, लेकिन हम अपने समझने के हिसाब से इसको ऐसा बनाएंगे, ठीक है, हमें कोई से जड़ा जरूरत भी नेगी, यहां पर क्या होगा, थोड़ा रफनेस चेंज होगी, तो ग्राफ इस तरह से, चली वैलिव आएगी, वो हो जाएगी, मू के टाइम साफ नॉर्मल, यहां पर यहां तक, जहां पर एफ की वैलु जो थी, एफ मैक्स के बराबर नहीं थी, तब तक क्या था, यहां तक कोई रिलेटिव मोशन नहीं था, तो क्या जाएगा, नो रिलेटिव मोशन, इसके बाद, देर इस रिलेटिव मोशन, ठीक है, तो यहां क्या जाएगा, रिलेटिव मोशन समझ रहोगा, किसकी बीच में रिलेटिव मोशन की हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, दो सर्फिस की बीच में रिलेटिव मोशन, तो यहां पर अगर तुम नोटिस करो, तो यह फोर्स ह कि वैलू क्या होती है constant रहती है लेकिन static friction की value static friction की value बदलती रहती है देखो यह इस पूरे range में static लग रहा था ठीक है तो अब अगर हम आपसे बोले तो बोलोगे static friction की value इस range में कुछ भी हो सकती है से लेके f max की वीच में कुछ भी हो सकती short में और kinetic friction की value kinetic friction की value केवल और केवल यहीं लिखी जाएगी mu k n लिखी जाएगी तो static friction change होता है क्यों चेंज होता है जब तक motion start नहीं होगा तब तक static लगेगा और जब relative motion की बातोरी मतलब और जब relative motion start हो जाएगा तो क्या लगेगा kinetic लगेगा तो क्या जाएगा वो mu k times of n हो जाएगा clear friction में सबसे ज़्यादर doubt होता है बच्चों को direction of friction निकालने में आऊ उसको discuss करते हैं तो friction का direction निकालने का बेस्ट तरीका है मालो friction है रही नहीं मतलब मालो friction नहीं ये तो अपने हाः आप आजाएगा कैसे अब अगर सबसे पहला example यह देखते हैं मानो फ्रिक्षन नहीं है तो यह ब्लॉक कि दर भाग के जाता यह ब्लॉक आगे भाग के जाता तो इस सर्फिस की बात करें तो इस सर्फिस की बात करें तो यह सर्फिस की दर भाग के जाता आगे की तरफ भाग के दर जाएगा पीछे ठीक और इस वाले पे इस ग्राउंड प यहां पर आदमी वॉक करता है तो अगर पता करना है तो आप बोडी मत देखो हमने पहले बताया था फ्रिक्शन फोर्स रिलेटिव मोशन विट्विन अगर इस आदमी को मैं दुबारा बना हूँ ऐसे इस आदमी का ये जो आदमी हमने बनाया है अभी ये इसका ये जो पैर है यह पैर की जाने के टेंदेनंसी किसटार है पीछे कितर अब पीछelles जाना चाहरा रहा है तो फ्रिक्षन कि दर लगता यह से आवब बताते हैं यह सी बॉल है यह ऐसे जा रही थी नहीं तो आगर आए से जा रही हción फैटा थे ढुर्टियोंति था रहे बादि यह अरेधित ने फिईंसे कि तरह पीजवे की तरफ अब गलत होता है गलत अहां यहां पर अगर सुर्ण और यह अगर यहां पर घूम रही थी तो बोलेंगे बॉडी जाक रही नहीं तो ऐसे चक्कर काट रही है कहीं जा रही तो फ्रिक्शन नहीं होगा अब बॉडी नहीं जारी नहीं घूम रही लेकिन ध्यान से देखो इस सर्फेस पर रहुती तो इसका यह वाला पॉइंट लगा आगे लगे तो आप बॉड़ी मत देखा करो point of contact देखा करो औश्याओ फ्रिक्शन नहीं फिर देखो point of contact कहा जा रहा है उसके अपोज़ित लगा दो बात खतम तो friction निकालने का बेस्ट तरीका क्या है मानो friction नहीं है और फिर देखो point of contact कहा जा है point of contact जिदर जाएगा उसके just opposite लगा दो एंसर आ जाएगा ठीक अब फिर से देखते हैं यहां पर यहां पर क्या है इस case में क्या है यह block ऐसे रखा हुआ था अब पुछा गया कि यहां भी roughness है यहां भी roughness है तो इस one पर friction किदर लगेगा हमने क्या बोला friction का निकालने का बस तरीका क्या है मानु फ्रिक्शन नहीं है अब तुम देखो को 1 पर निकालें पहले 2 पर निकालें बेस्ट बात तो यही है ना कि अगर इस वाले पर इस वाले पर बहुत आसान है अब इस सर्फेस पर देखो ब्लॉक के इस सर्फेस पर ने सोचो सबस्क्राइं पर तो रगिए पहल और तो आप तो आप कहते हैं मुझे अल्टा चल के दिखाऊ निचे चल के बगग क्या नहीं चनल रहते हैं जाना प्लूर को कॉर्ट लग यह को पूर इससे करने कमें है,ë तो यह फोर्स आगे लग राते हैं तो इसको आगे लेकर भाग जाता तो इस पर फिर लेकर लगेगा तो इस पर कितर लगेगा तो एक बाद बता हो सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं है क्यों यह वाला सर्फेस भी आगे भाग के जाएगा तो अब वन पर कैसे लगेगा जब इस पर तुमने निकाल लिया तो यहां निकालने जरूरती क्या है इस पर आगे लगेगा पता है अगर मैं इसको एक दूसरे सब्सक्राइब कंसेप्ट से कि रिलेटिव मोशन को अपोज करता है इसके बारे में अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो यह ब्लॉक अगर आगे जाता तो इसके पीछे जाता तो इधर लगता आगे लगता तो मैं इस तरह से निकालूंगा तो बढ़ा डिफिकल् सब्सक्राइब करना है तो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड है कैसे जब पैडल मारना शुरू करोगे ठीक है तब क्या होगा जैसे आप पैडलिंग करना शुरू करोगे यह पहिया ऐसा घूमना शुरू करेगा ऐसा तो जैसे पैडलिंग करोगे यह पहिया ऐसा घूमना शुरू करेगा तो इसका यह बॉटम मोस्ट पॉइंट कहां जाएगा पीछे जाएगा जैसे बॉटम मोस्ट इतर Intièrement हो वान अंतद सीटाना नहीं साइकल को पेडامर के आगे लेकिशलेज कि पाइव दिसकते हैं तिया फ्रेक्शन नहीन क्या फ्रेक्शिन फ्रेक्शन धगका-मार रच ऑधिगामंगा ग्जैयनर के तक अएकिटेर्प करदप खमारा वैसे की तरफ लगेगा गांट पीछे वाले पीच्छे लगता है अब मोशन समझो जो जा यह वाला फ्रेक्शन यह वाला फिक्षिस जब तुम्हें पैडलिंग यह ना चाहिना शुरू कर दिया वाला फिक्षिन इसको आगे की तरफ देरा था गे की तरफ देरा था और जैसे तु इसको ट्रांसलेशन मुशन दे रहा तो यह इसका अपोस कर रहा है हाँ अपोस तो करी रहा है लेकिन यह बहुत इंपोर्टन काम कर रहा है यह इस पहिया को नचा रहा है अगर आप पैडल करते हैं यहां फ्रिक्शन नहीं तो यह नाच नहीं पाती यह यहां फ्रिक्शन होत आगे की तरफ चलाया समझे तो फ्रिक्शन ने इस पहिया को ट्रांसलेशन दिया और इस फ्रिक्शन के ट्रांसलेशन से यह पहिया ट्रांसलेट करने लग गया और फ्रिक्शन इस पहिया को नचाया समझे इस तरह से friction लग रहा होगा cycle की पया पे अब आप बच्चो वाली cycle पर खुद देखना जिसमें आगे पैडल लगी होती ठीक है समझा गया अब आखरीम बात करते हैं इस block की इस block friction का direction किधर होगा इस block friction का direction depend करेगा इस force पर क्यों अगर force कमजूर टाइप का लगा दू तो कुछ और होगा बहुत स्ट्रॉंग लगा दू कुछ और होगा क्यों मानो यहां friction नहीं है तो आप पहले बोलते कि ब्लॉक किधर जाता तो तो सर्फ डिपेंड करता है ब्लॉक आप नीचे की तरफ आएगा जब इस block की नीचे की तरफ आने की tendency होगी तो friction लगेगा अपूर डारेक्शन में ठीक लेकिन अगर यह force strong लगा दो कितना strong लगा दो उसकी बात हम numerical में करेंगे ठीक है अगर मालो इस पर हम strong force लगा दें तो इसकी tendency किधर जाने की होगी ऊपर जाने की होगी जब इसकी ऊपर जाने टेंशी होगी तो friction नीचे लगेगा मतलब क्या हुआ मतलब यह हुआ कि हम direction बता नहीं सकते क्या हां आप ऐस आना शुरू कर जाए तो friction उपर दिखाना होगा हो सकता है कि यह force बहुत strong लगा तो तो उपर जाना लगे friction नीचे की तरफ आपको दिखाना होगा तो यह depend करता है कि force कितना strong कितना weak है तब ही आप decide कर पाऊगे otherwise नहीं decide कर पाऊगे direction तो friction का direction निकालने का अबस तरीका क्या है मानो फ्रिक्शन नहीं है फिर देखो point of contact कहा जा रहा है जिदर point of contact जाएगा उसके opposite लगाओ काम खतम ठीक यह question need or jman's के लिए बिल्कुल दुरूस्त question है इसमें क्या दिया गया है कि एक block है यह rough surface पे रखा हुआ है तो इसमें कई सारे question आते है कि कितना force लगा है कि यह च तो इस अभी question को हम approach करना शुरू करते हैं देखो कैसे करते हैं फटा-फट पहले हम FBD बनाएंगे FBD बनाएंगे तो force यह इधर लग रहा होगा तो इस force के दो पार्ट होंगे एक कौन सा होगा F sin theta होगा और एक कौन सा होगा यहाँ पे F cos theta होगा और यहाँ पे क्या है mg ह और क्या है यहाँ पे नॉर्मल है इसके लाव कोई फोर्स तो है नहीं और यहाँ क्या लगेगा एक friction लगेगा क्यों फ्रिक्षिन का डाविशन निकालना हम आपको सिखा तो यह ब्लॉप चलेगा कब यह देखना है तो चलेगा कब जब F Max से ज़्यादा लगेगा फोर्स है F Max होता है मुस टाइम आफ एन मैंने या मू दिया है तो मुही मूस अंद्री मुके माल लो तो यह क्या जाएगा एफ मैस टैंक्स अफ एन अब एन कैसे निकालेंगे एन निकालने का तरीका क्या है यहाँ पे एन प्लस F sin theta minus mg is equal to 0 है क्यों 0 है क्योंकि एक्लिवियम में है net force vertical direction में equilibrium में है तो n की जो value आएगी वो आएगी mg-f sin theta भी मैंने आपको fbd के तुरू निकाल की यह दिखा दिया तो यह मेरे पास हो गई दूसरी equation और यह मेरे पास थी पहली equation चलेगा कब चलेगा तब यह condition satisfy करेगा तब अब f कौन है जिसको move कराने के लिए force है तो move कराने के लिए force कौन सा है इसको horizontal direction movement होने वाला है तो f cos theta तो यहाँ पे इस condition को अगर हम satisfy करने की बात करें तो जब हमारा f cos theta ज्यादा हो जाए किससे new times of इससे किससे mg-f sin theta से तब चलेगा ठीक है तो जब एफ जो plane के parallel जिसके लोंग चलना जाता है वो ज्यादा हो जाता है f max इस f से confuse मत कर जाना इसको इसको तब यह चलता है तो f cos theta ज्यादा हो जाएगा तो इसको हम अगर rearrange करें तो f लिख लेंगे और यह क्या आएगा cost theta और यहाँ पे हो जाएगा plus mu s sin theta should be greater than mu smg जब ऐसा होगा तब चल जाएगा मतलब कर देना और इतने जादा रहेगा तो चलेगा ही तो f की value क्या है यह f की value ज्यादा होनी जीए किससे mu smg divided by cos theta plus mu s sin theta तो अगर ऐसा होगा तो ही चलेगा नहीं तो नहीं चलेगा मतलब जस्ट चलने वाला होगा तब जब इसको बराबर कर दो कि तब इसके बाद से चलने लगे तो हम बोलेगे कि इस से ज्यादा होगा तो चली जाएगा तो क्या आएगा मिव smg divided by cos theta plus mu s sin theta इतना force लगाओ तो चलेगा तो अब बात आती है कि minimum कितना force लगाए minimum तब होगा जब यह वाला portion maximum हो जाए तो अगर मैं इसको differentiate करके maximum minimum solve कर लो तो मुझे पता चल्जाएगा किस force के लिए किस angle के लिए दब किस angle के लिए यह minimum force है ठीक है इसको कर दो maximum तो dx by d theta निकाल के कर दो 0 तो क्या आएगा यह solve होने बाद आएगा minus sin theta minus minus cos theta equal to 0 ती क्या मिलेगा आपका tan theta equal to mu मिलेगा tan theta equal to mu जब होगा तब minimum होगा उस समय minimum force लगेगा तो उस समय क्या होगा minimum force मुझे मिलेगा so tan theta equal to mu हो गया तो मैं इसको सीधा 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 साइन कॉस की value रखोगे तो minimum force आएगा minus mg divided by one plus minus square का root over यह आएगा minimum force जब यह चलेगा क्लिर अब इसी question में अगर पुछा जाए कि हम पूल ना करके इसको push करके ले जाते तो पुछ करके ले जाते तो क्या होता अब खुद बताव टेबल को खीच के लिए जना असान होता है कि दबा क्या असान ले जना असान होता है उस सवाल का जवाब ही मिलने वाला है तो मैं कुछ करने वाला नहीं हूं मैं फटा फट आपको इसका एपीडी चेंज करके इसी में एंसर बताने वाला हूं एफ अगर मैं ऐसे लगा दूंगा तो यह हो जाएगा हमारे पास एफ साइन थीटा और यह हो जाएगा हमारे पास क्या एफ कॉस थीटा ठीक है तो देखो यहां पर नॉर्मल क्या जाएगा यह ऐसे जाएगा तो मेरा यह नॉर्मल बढ़ जाएगा क्या जाएगा नॉर्म मारा थिसका तो यहां पड़ देखो वहाँ दीम में फरस कमें प्लस था स्था वहां पुल कर गोड़ तो पानुकर एक तो सुनाया